मैं थोड़ा बहुत टाइम से ना सोच रहा था कि इस टॉपिक के ऊपर बात करूं या ना करूं। फिर कल जब मैंने बहुत सारे कमेंट्स देखे इस टॉपिक को लेकर के, तो फिर मैंने सोचा कि इसके ऊपर बना ही देते हैं, इसके ऊपर बात कर ही देते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है आखिर क्यों तोई वालों के पास क्या पैसों की कमी हो रही है कि ये लोग जो है एपिसोड को इतना स्लो अडेप्ट करते हैं। यहाँ पर जो सच्चाई होने वाला है, जो मुझे लगता है, मैं वही बातें बोलूंगा। अगर मैं इस anime को एनिमेशन के हिसाब से जज करूं तो इसका एनिमेशन स्टार्टिंग के टाइम पे ना यार घटिया से घटिया वाहियात था। बट अगर हम अभी के एनिमेशन को देखें और पूरे One Piece के यार अभी तक के सीरीज के जितने भी एपिसोड आए हैं उन सबको मैं ले करके अगर जज करने जाऊं तो मुझे ये जीरो टू हीरो वाली वाइब देती है। अब ऐसा मैंने क्यों बोला? क्योंकि जीरो टू हीरो वाले एनिमेस में क्या होता है, मेन कैरेक्टर पूरा डल होता है, कोई भी आके उसको धो के चल जाता है, फिर वो आगे जाके बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनता है। ऐसा ही One Piece के एनिमेशन के साथ है। स्टार्टिंग का एनिमेशन भाई क्या ही घटिया एनिमेशन है, बहुत ही ज्यादा वाहियात फालतू। बट अभी का एनिमेशन अगर मैं कलर वाइज जज करने जाऊं तो अभी इसके कलर के मामले में जिस तरह से यार ये कलरिंग के साथ एनिमेशन कर रही है, one of the best animation है यार। यहां तक कि कुछ कुछ एपिसोड में तो यार ये ऐसे एनिमेशन कर देती है ना, ये मुझे फेट सीरीज की याद दिलाता है। अब जो लोग सिर्फ इसके anime को फॉलो करते हैं उन्हें ज्यादातर मालूम नहीं पड़ता कि इसका पेसिंग Slow है, बट जो लोग इसकी मांगा को रीड करते हैं उन्हें मालूम पड़ जाता है कि इसका पेसिंग Slow है। अब इसका पेसिंग Slow क्यों है? ज्यादातर लोग बोलते हैं कि तोई को पैसा छापना होता है, ऐसा तो यार बोरुटो भी छाप रही है फिलर्स को बढ़ा के। मेरे को लगता है एक्चुअल रीजन कुछ और है। अब यार देखो, मैं इसको लेकर के ना थोड़ा सोचा और रिसर्च विसर्च करने के बाद क्या निकल के सामने आया, आओ चलो मैं बताता हूं। अब जैसा कि तुम सब जानते हो, सॉरी बहुत लोग नहीं जानते हैं, सभी anime बनते हैं किस लिए? मांगा को पॉपुलर करने के लिए, ना कि जब मांगा पॉपुलर हो जाता है तो उसका anime एडेप्टेशन होता है। ऐसा सीन नहीं है। मांगा को पॉपुलर करने के लिए ही anime को बनाया जाता है। अब One Piece के साथ क्या सीन है, इसका भी वही लफड़ा है। अडेप्ट उस हिसाब से होता है जिससे मांगा को पॉपुलर किया जाए। अभी अगर हम anime के लेटेस्ट एपिसोड को 1006 की मैं बात कर रहा हूं, उसने मांगा के चैप्टर 994 को अडेप्ट किया था और जिस हिसाब से पेसिंग चल रही है, पिछले साल की बात करूं तो यार ये 1000 चैप्टर का एडेप्टेशन जिस हिसाब से पिछले साल पेसिंग चल रही थी 1000 एपिसोड में ही कर देती, पर इसने जानबूझ के इसकी पेसिंग को Slow कर दिया। क्योंकि मेरे भाई जो चीजें इस साल अडेप्ट होंगी वो ना बवाल होने वाला है। भाई तुम एक चीज गौर करना, जब मांगा का 1000 चैप्टर anime में अडेप्ट होगा उस वक्त अगर ओडा नॉर्मल सा भी चैप्टर डाल देना, उसका चैप्टर का सेलिंग आसमान फाड़ देगा। ऐसा क्यों? जो लोग बहुत पुराने टाइम से मांगा रीड कर रहे हैं, तुम लोग याद करो जब मांगा में वानो आर्क स्टार्ट हुआ था, वो अपनी स्टोरी को बिल्ड कर रहा था उस आर्क के लिए। और ये One piece का सबसे वीक पॉइंट होता है। उस वक्त anime में क्या चल रहा था? लूफी का स्नेक मैन वर्सेस काटाकुरी, या फिर शायद लूफी फिफ्थ एम्परर वाला वो जो लफड़ा चल रहा था, वो सारी चीजें दिखा रहे थे, जिससे क्या हो रहा था भाई, anime का तो हाइप बढ़ रहा था, प्लस मांगा का भी हाइप बढ़ रहा था। उस वक्त ओडा नॉर्मल चैप्टर से नॉर्मल सा स्टोरी भी अगर वो डाल रहा था ना, वानो आर्क के लिए स्टोरी सेटअप भी कर रहा था ना भाई, उस वक्त भी उसका मांगा पहले की तरह ही सेलिंग कर रहा था। और ये सारी चीजें यार फ्यूचर में भी होंगी। वानो के बाद जब नेक्स्ट आर्क आएगा और ओडा जब उसके लिए स्टोरी बिल्ड करेगा, उस वक्त anime में क्या चलेगा भाई, वॉर चल रहा होगा। और जिससे क्या होगा, जब ओडा स्टोरी बिल्ड कर रहा है उस आर्क के लिए, तो उस वक्त इधर वॉर की वजह से उसका हाइप बना रहेगा और इधर मांगा का भी सेलिंग स्लो नहीं होगा भाई, बढ़ता ही रहेगा। अगर मैं पिछले साल की बात करूं तो पिछले साल One Piece नंबर 6 पे थी और उससे पहले नंबर 2 पे थी। क्या लगता है इस साल वो नंबर 1 पे रह सकती है? मुझे लगता है हाँ वो रह सकती है, क्योंकि इस बार One Piece अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट पे है। खैर जो कुछ भी हो, आई होप कि तुम्हारा डाउट क्लियर हो गया होगा। मैं जो सारी चीजें बताना चाहता था, अगर तुम्हारा कोई डाउट रह गया तो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। साथ ही साथ अगर तुम मेरे इस ओपिनियन से एग्री करते हो तो तुम्हें मालूम है क्या क्या करना है। साथ ही साथ अगर तुम घूमते घामते इस चैनल पे नए आ गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, क्योंकि यहाँ पर मैं One Piece रिलेटेड कंटेंट के बातें रेगुलर बेसिस पे करता रहता हूँ। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。